तो फ्रेंड आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं 35 feet by 35 feet का house plan अगर आपका plot size 40 feet by 40 feet का है और उस पर आप घर बनाना चाते हो तो ये plan आपके लिए बहुत अच्छा है इसमें आप जो घर बनाओगे वो आपका घर बैठेगा 35 feet by 35 feet का अप अपने plot के चारो तरब से ढाई ढाई feet छोड़ना परेगा ठीक है तो चलिए चारो तरब से ढाई ढाई feet छोड़ दिए अब हमारा 35 feet by 35 feet का जगा बचाया है उसके अंदर हम लोग आप इस plan को देखेंगे कि कैसे हम लोग प्रॉपर तरीके से बेड़ूम को इस पर पोजिशन कर सकते हैं अपने परसनल यूज के लिए तो पहले चलिए प्लान को समझा देता हूं उसके बाद मैं आपको सारा डीटेल्स बताऊंगा कि वॉल का थिकनिस कितना होगा दोर का साइस क्या ह सारे यहां राइजर परवर हें आपको मिलेगाँ जो हो अपने घर के अंदर में तो यहां पर दिख्रीजाऊफ को काल-पार्किंग मिल जाएगा यह रैम बना हुआ है और यहां पे आपका gate रहेगा इधर से भी और इधर से भी दोनों size से आप क्या करोगे अपने car को यहां से घुशा सकते हो और parking कर सकते हो तो इस car parking का size है आपका 12 feet 9 inch by 11 feet 5 inch ठीक है 12 feet 9 inch आपका ऐसे हो गया और 11 feet 5 inch आपका ऐसे हो गया तो यह आपका parking हो गया ठीक है अब चलिए यहां से हम आपको अपने घर के अंदर जाते हैं घर के अंदर जैसी घुशोगे यहां पे आपको यह door मिलता है double shutter वाला इसका size रहेगा आपका 4 feet का मैं यह आपको बार में समझाओंगा जारा तो 4 feet का यह main door है जैसी आप main door के अंदर जाओगे यहां पे आपको living hall मिल जाता है यूज के लिए बहुत बार इसका size है आपका 18 feet 7 inch वाई 10 feet 10 inch का ठीक है तो hall बरा देने से आपका घर भी थोड़ा खुला खुला और अच्छा दिखता है दिखने में तो यह living hall बरा आपको मिल जाता है यहां पे आप अपना sofa project कर सकते हो आपके हिसाब से जहां पी आपका requirement है यहां पे आपका steer आयाता है उपर जाने के लिए तो यह आपका up है यहां से आपका first step आएगा और ऐसे आप जाओगे ऐसे घुमते हुए आप अपने first floor पे चले जाओगे steer के नीचे का part भी आप क्या कर सकते हो box बना कर अपने कोई भी position को कोई भी चीजों को रखने के लिए यूज कर सकते हो या आप चाहो तो यहां पे नीचे cover भी बना के उसको यूज कर सकते हो अपने चीजों को रखने के लिए या इंटिरियर इसाप से भी इसको आप सजाकर अच्छे से देखने में अच्छा लगे उस इसाप से भी आप इसको यूज कर पाओगे इस स्पेस को वेस्ट नहीं होगा ठीक है तो इस टेयर के देखिए मिड लेंडिंग के यहां पर देखो कि विंडो आपको मिल जाता है व अब चलिए हम लोग पहले डाइनिंग स्पेस को देख लेते हैं डाइनिंग स्पेस को देखने के बाद हम लोग बैड्रूम के पास आएंगे तो बैडरूम में जैसी आप गुजे इस गेट से आपको लिविंग हॉल मिला इदा स्टेयर हो गया और यहां पर देखिए आप आपका मिलता है डाइनिंग स्पेस जहां पर जाके आप लोग खाना खा सकते हो निश्चीन तो हो के ठीक है और यहां पर देखिए आपका कोई भी डोर नहीं लग रहा है यह ओपन रहेगा और यह आर्च टाइप का रहेगा उपर में आप चाहो तो यह पर परदा लगा सकते हो करटइन लगा सकते हो बहुत हो गया तो यहां से एंटी करोंगे आपका डैनिंग स्पेस का साइस है आपका 10 ंश BY 10 तो आपको टॉलेट में जाके हाथ दोने की जोट नहीं है आप यहीं से उटोगे यहाँ पे अपना टैप खोलोगे और अपना हाथ यहां पे दोगकर इसे यूज कर पाओगे उसके बाद करते हैं हम लोग किचें की तो डाइनिंग स्पेस के बगल में देखी यहांपे किचे रखा गया है यह kitchen का size है आपका 10 feet by 9 feet 10 inch का और यहाँ पे आपका यह kitchen counter मिल जाता है यह आपका oven होगा यहाँ पे और यह आपका sink है ठीक है अब देखिए इस kitchen के लिए यहाँ पे दो डोर प्रवाइड किया गया है यह client requirement के हिसाब से प्रवाइड किया गया है आप चाहो तो इसको बंद भी कर सकते हो और इसे सिर्फ फुला रख सकते हो लेकिन यह requirement के हिसाब से दो प्रवाइड किया गया है तो यह आपके उपर है आप एक को बंद कर देना तो यहाँ पे एक डोर है और एक यहाँ पे डोर है अब देखिए kitchen के अंदर में ही आपको एक store room मिल जाता है यहाँ पे यह आपका entry है तो store room का size है आपका 10 feet by 3 feet 8 inch का कोई भी समानमान डखना है तो आप यहाँ पे रख सकते इसको use कर पाओगे अपने store room के हिसाब से तो चलिए आप store room से बाहर निकल के kitchen से होते हुए living dining space से होते हुए पहले हम लोग इस bedroom को देख लेते हैं तो यह आपका bedroom 1 है और इस bedroom 1 का size है आपका 12 feet by 11 feet 3 inch तो बड़ा bedroom है यह आपका bed का position आपको दिखता है और यहाँ पे आपको LED unit मतलब का जो TV है वो यहाँ पे आप लगा सकते हो तो ventilation के लिए दो window यहाँ पे है एक window यहाँ पे है तो अच्छा का सा बड़ा bedroom है living dining space में भी आपको यहाँ पे ventilation मिल रहा था window के तोर पे अब चलिए इस bedroom से निकल के हम लोग इस opening से होते हुए यहाँ पे आते हैं और गेस्ट वेस्ट आएंगे वो इसको अराम से यूज़ कर सकते हैं यहाँ भी आपका ventilation के लिए यह रखा गया है ठीक है चलिए अब comment और यहाँ निकल के आते हैं और इस bedroom को देख लेते हैं तो यह bedroom आपका है यहाँ पे 12 feet बाई 11 feet तीन इंची का और इसी bedroom के साथ आपको attached toilet म position कर सकते हो अब देखिए यहाँ पर एक opening है यहाँ पर कोई door नहीं है यह opening है अच टाइप का आपको ऊपर architectural design मिल जाएगा यहाँ से आप गया और इसको आप यूज कर सकते हो dressing room के हिसाब से यहाँ पर आपका wardrobe रहेगा जिसमें आप अपना कपरा उपरा सब टांग सकते हो आप यूज कर सकते हो यहाँ आपको toilet पोचने का कोई भी समानुमान है आप यहाँ पर cupboard टाइप कर बना के उसको यूज करके रख सकते हो तो यहाँ का dressing room टाइप का हो गया जिससे आप यूज कर पाओगे अब यहाँ से dressing room से इधर देखिए तो यहाँ आपको attached toilet मिल जाता ह toilet कम बात हो गया आपका इसका size आपका 6 feet 5 inch अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें जो wall provide किया गया है external हो गया या internal हो गया उसका size क्या है तो अब जो external wall देख रहे हो इसका देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है outer wall आपका 9 inch का है internal wall आपका 4 inch का है ठीक है तो external wall जो भी आप दे अपला हुआ है देखिए यहाँ पर door door type का है D1 and D2 ठीक है तो D1 कौन सा है चली देख लेते हैं और D2 कौन सा है देख लेते हैं तो यह तो आपका main door है जो की 4 feet का है बता दिया गया था अब D1 देख लिजे जहां भी bedroom आपको देख रहा है वो सारा D1 है तो यह bedroom में है तो D1 का size आपका है 3 feet by 6 feet 3 feet आपका length है और 6 feet आपका height हो गया तो आप इसका height जो है 6 feet की जगा 7 feet भी रख सकते हो कोई issue नहीं हो और D2 जो हमारा kitchen और toilet में था उसका है धाई feet by 6 feet यह आप धाई feet by 7 feet भी इसको रख सकते हो कोई issue नहीं होगा ठीक है तो चलिए आप देख ल आप ventilation provide करोगा अपने toilet में उसका होगा आपका 2 feet by 2 feet का तो देख लीज़े ये bedroom में जो आप देख रहे हो ये W, W यह होगा आपका 4 feet by 4 feet का और जो आप toilet में आप देखे हो ना यह toilet में आपका देखिए यहाँ पे ventilation के लिए V है यह V है यह आपका 2 feet by 2 feet का तो यह हो गया आप आप का वाल की बात विंडों हो गया दोर हो घया अब बात करते हैं कॉलम की कॉलम का जो साइज भूं रखा गया यहां पे 9 लाइश इंची थीक है 9 लाइश यह शेमिस बहुद इसमें च Milky चला जाता है और 12 लाइश आपका ऐसे होगा अप number of columns कितने हैं यहां पर आप यहां पर काउंट करके इसको देख सकते हो तो देखिए एक दो तीन चार पाँट छे साथ आट नौ दस ग्यादर बादर तेरह चौदर पंदर सोलह तो 16 numbers of columns आपको प्रोवाइट करने परेंगे इस 35 बाई 35 अगर आप चाहते हैं कि आप अपना प्लान खुद का बनवाए हमसे तो आप इस contact नमबर पर कॉल करके आप अपने requirement को बता सकते हैं और आपका house plan आपको बना दिया जाएगा आपके requirement के मुताबिक तो यह contact number आप note कर सकते हो 7007638067 contact details आपको description में मिल जाएगा आप वहाँ भी जाके इस contact details को ले सकते हो और जिने जिने यह plan पसंद आया है और आप इस plan को चाहते हो तो इसका PDF version मैंने description में डाल दिया है आप वहाँ से जाके इसको download करके safe अपने use के लिए इसको अ मैं जापिने सकते हो तो